भगवाधारी युवाओं के हाथों में तलवार देकर बुरी फसी कॉंग्रेस पार्टी दिग विजे सिंग के ट्वीट पर मचा बबाल दिग विजे सिंग द्वारा ट्वीट की ए वीडियो में आखिर क्या बताना चाहती है कॉंग्रेस वीडियो देख बॉखलाउट है बीजेपी के नेता नमस्कार सरातन टाइम्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है साथ सितंबर से कॉंग्रेस पार्टी भारत जोडो आंदोलन की शुरवात करने जा रही है इस आंदोलन के जरिये कॉंग्रेस का ये कहना है कि वो भारत के जन जन को जोडने का काम करेंगे लेकिन लोगों का ये कहना है कि इस वक्त कॉंग्रेस को भारत के जन जन को जोडने की जरूरत से ज़ादा जरूरी है कॉंग्रेस पार्टी के विखरती उवे नेताओं को जोडने की लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर दिगविजय सिंग के ट्वीट से सामने आ रही है जिसके बाद दिगविजय सिंग का पूरी तरह से विरोध किया जा रहा है बतादे कि कॉंग्रेस नेता और राजिसमा सांसद दिगविजय सिंग ने कॉंग्रेस की भारत जोडो यात्रा अभियान से जुड़ा एक वीडियो ट्वीट किया है दिगविजय सिंग की इस पोस्ट को लेकर अब बीजेपी में आक्रोश है बीजेपी MP ने वीडियो पर आपत्ती उठाई है बीजेपी ने दिगविजय सिंग पर कनहया लाल हत्याकान को लेकर भी घेरा है दरसल कॉंग्रेस नेता दिगविजय सिंग ने एक वीडियो पोस्ट किया है जिसमें भगवा जंडा उठाए यूबकों को हाथों में तलवार लिए दिखाये क्या है वीडियो कॉंग्रेस की भारत जोड़ यात्रा से संबंधित है जिसके बाद भारती जंता पार्टी ने दिगविजय पर जोरदार हमला बोला है इसे पहले कि हमाँ आपको पूरी खबर बताएं आप जरा उस वीडियो को देखिए जहाँ पर दिगविजय सिंग ये बताना चाहते है इनफैक्ट कॉंग्रेस पार्टी ये बताना चाहती है कि किस तरह से आज देश में कटरता बढ़ रही है बतादे कि इस पूरे वीडियो को लेकरके MPBJP के नेताओं ने दिगविजय सिंग को घेरा है और आरोप लगाया है कि दिगविजय सिंग हिंदू विरोधी है BJP विधायक रामेश्वर शर्मा ने पूछा है दिगविजय सिंग को केसरिया रंग में कटरता दिखती है लेकिन कनहया लाल के हत्यारों में उन्हें कटरता क्यों नहीं दिखती गौर तरब है कि नुपुर शर्मा का कथित तोर पर समर्थन करने पर राजस्थान के उदैपुल में पिछले दिनों टेलर कनहया लाल की दिन धाड़े हत्या कर दी गई थी विधायक ने ये भी कहा कि दिगविजय सिंग कब तक हिंदू का विरोध करते रहेंगे हिंदूस्तान हिंदू का ही तो है इसकी रक्षा हिंदू नहीं करेगा तो कौन करेगा इसी के सर्याध्वच के साथ हाथ में तलबार लेकर छत्रपती श्रिवाजी महराज निकले थे तब सवराश्र की स्थापना हुई थी भगवा ही है जो कश्मीर से कन्याकुमारी तक देश को जोड़ेगा बतादे कि कॉंग्रिस ने कन्याकुमारी से कश्मीर तक भारत जोड़ो अभियान शुरू करने की बात कही है यह यात्रा 770 से शुडू होने जा रही है। कॉंग्रेस के मुताबिक भारत जोडो यात्रा लगबारे राजियों और दो केंदर शासित प्रदेशों से होते हुए करीबन 3500 किलो मेटर की दूरी तै करेगी। यह सारी दूरी पधियात्रा की रूप में तै की जाएगी। इस तरह से उन्होंने भगबाधारियों को तलवार ली अपने वीडियो में दिखाया है। उससे तो साफ जाहिर है कि उनका असली मोटो कुछ और ही है। देख विजय सिंग के स्ट्वीट पर आपकी क्या राय है। कॉमेंट सेक्षन में आप अपना कीमती सुझाओ जरूर बत